हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम फिर से UPPSC के थ्रू जो STAFF NURSE की भर्ती होने वाली है 2023 में, उसके कंसर्न में प्रीवियस ईयर्स के पेपर हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। और 2017 वाला जो पेपर है आपने चैनल पर देखा होगा, अपलोड कर दिया गया है पूरा पेपर, पूरे 170 क्वेश्चन हम लोगों ने वहाँ पर सॉल्व किए हैं। आज भी हम इसमें जो है पूरे 170 क्वेश्चन जो है सॉल्व करने वाले हैं, एक भी क्वेश्चन यहाँ छूटेगा नहीं। और आप सभी को ये वीडियो देखने के बाद समझ में आ जाएगा कि UPPSC जो है किस तरह के क्वेश्चन STAFF NURSE में पूछने वाला है 2023 में। ठीक है, एक 2022 वाला भी मेरे पास प्रीवियस ईयर का पेपर है, उसको भी मैं चैनल पर अपलोड कर दूंगी। फिलहाल आज हम 2021 वाला सॉल्व कर रहे हैं और वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। देरी ना करते हुए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। इसमें देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, ये आपको पता है पहले ही कि आपको जीएस के जो हैं तीस क्वेश्चन मिलने वाले हैं, हिंदी के बीस और एक सौ बीस क्वेश्चन जो हैं वो आपको मिलेंगे अपने सब्जेक्ट से, STAFF NURSE का जो सब्जेक्ट होता है उससे रिलेटेड है। तो एक सौ सत्तर टोटल क्वेश्चन आपको यहाँ पर मैं आपको करवाऊंगी। तो सबसे पहले जीएस का क्वेश्चन है, पीएम कुसुम योजना उद्देश्यों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, ये पूछ रहे हैं। इसमें कूट दिए हुए हैं, तो इसमें जो है इसमें देखिए कृषि क्षेत्र में गैर डीजल और सिंचाई के विश्वसनीय स्रोत उपलब्ध कराकर किसानों की आय में वृद्धि करना, बिल्कुल सही बात है। बिना डीजल के सौर ऊर्जा वगैरह से ये सब चीज़ें चलाना और डीजल और केरोसिन पर किसानों की निर्भरता दूर करना है। और ये देखिए सौर ऊर्जा से जोड़ना है, बिल्कुल सही है दोनों। तो इसका आंसर होगा सी, एक और दो दोनों। ये क्वेश्चन इस बार भी आ सकता है किसी और रूप में, इसलिए ये मत सोचिएगा कि उसी समय आया आया है तो अब नहीं आएगा। टोक्यो ओलंपिक 2020 में निम्नलिखित खेलों में से किसमें नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीता? बहुत इंपॉर्टेंट उस समय का क्वेश्चन था। भाला प्रक्षेपण के अंतर्गत भाला फेंक में जो है स्वर्ण पदक जीता था। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखितों पर विचार करना है आपको। एस्ट्राजिन, ब्यूटाक्लोर, पैराक्वाट और एलाक्रोल, ये क्या चीज़ है? तो ये जो है इसमें पूरा लिखा है कि ये चारों जो हैं इनके बारे में पूछा है कि इनमें से कौन सा जो है खतवार खरपतवार नाशी है। तो ये चारों ही खरपतवार नाशी हैं, इसका लिए डी उत्तर होगा। अगला चौथा क्वेश्चन है, इनको जो घटनाएं हैं जिनको इनको बिल्कुल इनके कालाक्रम के अनुसार लगाना है कि किस कौन सबसे पहले ये घटना हुई, उसके बाद कौन सी हुई, फिर उसके बाद कौन सी हुई, इस तरह से इसमें लगाना है पूरा चौथे वाले क्वेश्चन में। तो इसका आंसर यहाँ पर सी होने वाला है। इसका मतलब जलियांवाला बाग आप सभी को पता होगा। यहाँ पर मैं जो है अगर बताऊंगी तो आप समझ, ये तो बहुत ही अजीब बात होगी कि इसके विषय में नहीं पता है, जबकि ये बहुत ख़राब कांड था। अंग्रेज़ों ने जो है अमृतसर में आ, हमारे जो हिंदुस्तानी थे निहत्थे, उन पर गोलियां चलाई थी। और इसके बाद तीसरे के बाद पहला गांधी इरविन समझौता हुआ, फिर उसके बाद चौथा है भारत छोड़ो आंदोलन, फिर है कैबिनेट मिशन। सबसे बाद में कैबिनेट मिशन आया था, तभी हमारा संविधान बनने की बात चली थी, तभी हम स्वतंत्र हुए थे। फिलहाल इसका सी आंसर है।
अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित घटनाओं पर आप इन क्वेश्चनों को ध्यान से देखिए कि किस तरह के क्वेश्चन और कितनी गहराई से UPPSC पूछ सकता है आपसे क्वेश्चन, इसलिए ये पेपर मैं यहाँ पर लेके आई हूँ। वैसे तो आपको यूट्यूब पे बहुत सारे जो है इस तरह के पेपर मिल रहे होंगे। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए, इन्हें भी सही से आपको पूरे क्रम से लगाना है कि पहले कौन हुआ उसके बाद कौन सा। पांचवा क्वेश्चन भी इसी तरह से देखिए आया है, तो इसका उत्तर जो होने वाला है वो है डी, यानी कि चौथा पहले है, फिर पहला, दूसरा और फिर तीसरा। संविधान सभा की पहली बैठक हुई, क्योंकि संविधान जब बनेगा तो पहली बैठक होगी। फिर प्रारूप समिति की नियुक्ति हुई थी, फिर उसके बाद भारतीय संविधान पारित हुआ था, फिर लागू बाद में ही होगा। लागू वाली अगर तिथि आप देख लेंगे, तीसरा सबसे लास्ट में है, तो आप इन दोनों को एलिमिनेट करके भी निकाल सकते हैं। अगला छठा क्वेश्चन है, राज्यों के लिंगानुपात के बारे में कौन सा युग्म जो है सुमेलित नहीं है, तो ये महाराष्ट्र वाला गलत है, बी, इसमें उन 922 होगा, ठीक है, 922 होने वाला है। और ये सातवां मैथ का क्वेश्चन है, मैथ के क्वेश्चन को मैं यहाँ सॉल्व करके नहीं बता रही हूँ, इसका आंसर बता दे रही हूँ, तो इसका आंसर 36 होने वाला है, ठीक है, इसको सॉल्व कर लीजिएगा आप लोग, ज़्यादा टफ वैसे क्वेश्चन नहीं है। किम्बरले के पठार जो है कहाँ पर है, ऑस्ट्रेलिया में है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पठार वगैरह पढ़ लीजिएगा, ये ज्योग्राफी से रिलेटेड, तो इसका आठवें का डी है। फिर नवे का क्वेश्चन देखते हैं। नवा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित युग्म में से सही सुमेलित नहीं है। अगर मैं यहाँ पर आपको ऐसे करके दिखाऊंगी हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो ये जो है थोड़ा छोटा हो जाएगा, लेकिन चलिए मैं यहाँ पर इस तरह से दिखा देती हूँ। तो निम्नलिखित युग्म में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है इसमें, तो दूध का खट्टा होना नाइट्रिक एसिड से नहीं होता है भाई, दूध का खट्टा होना लैक्टिक एसिड से होता है। तो ये नवा क्वेश्चन हो गया। दसवां क्वेश्चन है, जो इंग्लिश में पढ़ना चाहें वो इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं। यंग बंगाल आंदोलन के नेता और प्रेरक कौन थे, तो इसके जो नेता और प्रेरक थे वो थे हेनरी विवियन डेरोजियो, ठीक है, ये थे। आ, ए है दसवें का। ग्यारहवें का आ जाता है निम्नलिखित युग में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो ये गोरखपुर में जो गोविंद साहब मेला ये सुमेलित नहीं है, ये गोरखपुर में तो खिचड़ी मेला लगता है। और इसके साथ साथ यहाँ पर बता दूँ ये जो है वो अंबेडकर नगर में लगता है गोविंद साहब। बारहवां है स्टार्टअप फंड जो है वो 20 मई 2020 को स्टार्ट हुआ, बारह का डी है। फिर तेरहवें पे आ जाते हैं कि इसमें जो है इसको सुमेलित करना है, तो मैनचेस्टर आपको पता है सूती वस्त्र से रिलेटेड है, डी का दूसरा, डी का दूसरा जिसमें भी आ रहा है, यानी कि ये दो आपने एलिमिनेट कर देंगे अगर, तो भी आप इसका आंसर निकाल लेंगे। फिर उसके बाद जो पिट्सबर्ग है, पिट्सबर्ग ए जो है इसका यहाँ पर इसका वैसे मैं आपको तेरह का आंसर बता दूं, तेरह का आंसर सी होने वाला है, यानी कि पिट्सबर्ग लोहा और इस पीट्स माने वही लोहा को पीटना, इस तरह से याद कर रखा है हमने भी, तो सी का जो है यहाँ पर ये इसका तीस सी इसका ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर ये चौदहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्म में कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें जो है सही सुमेलित नहीं है, इसमें ये गन्ना राष्ट्रीय गन्ना संस्थान जो है ये मेरठ में, ये सही सुमेलित नहीं है। अगला है उज्ज्वला योजना का दूसरा चरण 2021 में उत्तर प्रदेश के किन जनपदों से शुरू हुआ था? तो इसका उत्तर यहाँ पर महोबा है। दूसरी बार जो स्टार्ट हुआ था वो महोबा से स्टार्ट हुआ था। विश्व में अंगूर की खेती, बागवानी और कोश कीट पालन, रेशम उत्पादन की बात हो रही है, तो ये कहाँ पर होता है? ये भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में होता है। सोलह का सी है। फिर घर का डॉक्टर किसे कहते हैं? आंवला को कहते हैं। भाई घर का डॉक्टर है ये आंवला, आंवला घरों में मिलेगा और इसका सेवन करेंगे तो बहुत सारी बीमारियां आपकी ख़त्म हो जाएंगी। अठारह उत्तर प्रदेश में मैंगो फूड, मैंगो के लिए आपको पता है उत्तर प्रदेश में लखनऊ फेमस है, तो इसका आंसर लखनऊ होने वाला है, लखनऊ ही इसका उत्तर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि शिक्षा प्रणाली जो अंग्रेजी शिक्षा के माध्यम से किस वर्ष लागू हुई थी? तो ये 1835 में लागू हुई थी भारत में। फिर बीसवां क्वेश्चन है, ये ये दिया हुआ है, ये इस तरह का क्वेश्चन, और इसका उत्तर जो है यहाँ पर आपको 24 मिलने वाला है, ये आप इसको यहाँ पर इसका उत्तर है। सौर ऊर्जा पैदा किससे होती है? परमाणु संलयन से होती है, विखंडन मत कर दीजिएगा, संलयन से होती है। इक्कीसवां है, इक्कीसवां का ये है। बाईसवां आ जाता है यहाँ पर, बाईसवां क्वेश्चन है कि 5 अगस्त 2021 को इब्राहिम रज़दी किसके नए राष्ट्रपति के रूप में बने थे? तो ईरान में बने थे, 2021 की बात है ये, 23 में आ सकता है इससे रिलेटेड क्वेश्चन। और जी ट्वेंटी अच्छे से पढ़ लीजिएगा, मैं यहाँ पर बताती रही हूँ। 2023 में आपको इसके क्वेश्चन बहुत सारे देखने को मिलेंगे, ठीक है, मेज़बानी हमारे देश की है इसलिए। तेईसवां क्वेश्चन यहाँ पर है तो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह से कार्य करने के लिए बाध्य होता है? तो ये सेवेंटी फोर ए है। वैसे जो पॉलिटी की वीडियो चैनल पर हैं आप जाके देख सकते हैं। इसका मान क्या होगा, ये पूरी वैल्यू दी रखी है चौबीस, तो इसका मान जो होगा वो चार होने वाला है, इसको सॉल्व कर लीजिएगा। संघ लोक सेवा आयोग के एक सदस्य को हटाए जाने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है कि राष्ट्रपति के आदेश से हटाया जाता है कदाचार के आधार पर, और संघ लोक सेवा आयोग के एक सदस्य को हटाए जाने के लिए राष्ट्रपति द्वारा उच्च न्यायालय को विदित प्रक्रिया को जांच करने हेतु निर्देश और ऐसे निर्देश पर प्रतिवेदन प्राप्त होना आवश्यक है। तो ये दोनों ही एक दूसरे के कॉन्ट्राडक्ट हैं। कॉन्ट्राडक्ट आप समझ जाइए, कदाचार से सीधे हटा देंगे, यहाँ पर बता रहे हैं न्यायालय के द्वारा, तो इसमें दूसरा वाला यहाँ पर सही है। अगर जिसने दो एग्जाम में लगाया होगा, वैसे किसी ने दोनों भी बताए हैं, लेकिन यहाँ पर ये दूसरा वाला ही सही है, केवल दो बी वाला। पच्चीस का। उत्तर प्रदेश में कृषक समृद्धि आयोग, कृषक समृद्धि आयोग जो है वो कब आया था? तो ये जो आया था 2017 में आया था कृषक समृद्धि आयोग। अब सत्ताईसवें क्वेश्चन पे आते हैं, इसमें सही सुमेलित कौन सा नहीं है? तो इसमें जो है ये वाला ख, वो ख, खजैनुल फुतहू जो है वो इससे सुमेलित नहीं है। ये अमीर लिखा तो है लेकिन ये अमीर खुसरो की है, ठीक है, याद रखिएगा अमीर खुसरो की, और सब जो मिली हुई हैं वो ठीक है। अट्ठाईसवां नीली क्रांति, आंख बंद करके इसका आंसर आप दे देंगे, ये तो मछली उत्पादन से है, नीला नीला जल होता है, इससे याद रखिएगा।
केंद्रीय बजट 2021-22 के आधार पर इन्हें जो है मिलाना था, तो इसका उनतीसवें का जो है इसमें सी है, ठीक है, तीसरा पहले यानी कि इससे ज़्यादा मिलता है, फिर इसके द्वारा करों के द्वारा मिलता है, जो व्यय मद से जो व्यय व्यय के बारे में पूरा रखा है, तो यहाँ पर जो है इसका सी होने वाला है ट्वेंटी नाइन का। अब थर्टी आ गए, जीएस का आखिरी क्वेश्चन है, टोक्यो 2020 में भारत के द्वारा जीते गए पदकों का क्रम बताना है, तो इसमें जो पदकों का क्रम है वो इसका उत्तर है बी, यानी कि एक स्वर्ण, दो रजत, चार कांस्य, सात टोटल, ये है एक दो चार, ये वाला सीक्वेंस सही है, बी सही है तीस का। अब आ जाते हैं हिंदी पे, हिंदी को थोड़ा ब्रॉड कर देते हैं क्योंकि हिंदी जो है हर एक ही उसमें लिखी होगी। बाद में जोड़ा गया अंश या ये, इस जो बाद में जोड़ा गया अंश उसे क्या कहते हैं, तो इसमें जो है बाद में जोड़ा गया अंश को प्रक्षिप्त कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रक्षिप्त। वाक्यांश के लिए एक शब्द है, बाद में जोड़ा गया अंश को प्रक्षिप्त कहते हैं। वह बालक सुंदर है, अगर ये होता वह सुंदर बालक है तो अलग होता, वह बालक सुंदर है तो ये जो है वो विधेय विशेषण है, ठीक है। विशेषण के प्रकार में आप पढ़ेंगे तो विधेय विशेषण है। निम्नलिखित में से इसमें पक्षी का पर्यायवाची पूछा है, पक्षी का जो पर्यायवाची शब्द नहीं है, नहीं पूछा है, तो इसमें पक्षी का पर्यायवाची शब्द जो है वो यहाँ पर पिशुन नहीं है, ये कौवे का होता है, ठीक है, कौवे का होता है, याद रखिएगा। अगला यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं, निषिद्ध शब्द का विलोम क्या होगा। यहाँ पर निषिद्ध चौंतीसवां क्वेश्चन है, तो निषिद्ध का होगा विहित। ये मैंने अभी पर अभी आपको विलोम शब्द की दो वीडियो दी दी है, उसमें ये क्वेश्चन है। तत्सम बताना है इसमें कौन सा है, तो तत्सम तत्सम वो होता है जो एज संस्कृत से उठा हुए शब्द होते हैं, तो तत्सम जो होगा यहाँ पर सकल जो है वो तत्सम है, ठीक है। छत्तीसवां क्वेश्चन है, इसमें शुद्ध कौन सा है, तो शुद्ध ये है, यह सुनकर मेरे होश उड़ गए और सब में कुछ ना कुछ कमी है। सैंतीसवां है, विलोम की दृष्टि से कौन सा अशुद्ध है, गलत है, तो अज्ञ अनविज्ञ गलत है। अज्ञ और अनविज्ञ सेम है, अज्ञ का विज्ञ अपोजिट होता है। आपको अगर विलोम शब्द वाली वीडियो जाके देखना, उसमें दिया है। कांतार शब्द का पर्यायवाची क्या है, इसका मतलब होता है जंगल। अड़तीसवें, थर्टी नाइन भी है, कपर्दिका शब्द का जो है तद्भव क्या होगा, कौड़ी होता है, कौड़ी इसका अर्थ होता है। सरल शब्द का विलोम नहीं है तो वक्र नहीं है, ठीक है, वक्र रिजु का होता है, रिजु का। अब यहाँ चालीस के बाद इकतालीस देख लेते हैं। वह स्त्री जो जिसने सूर्य, जो सूर्य भी ना देख सके, सूर्य भी ना देख सके, तो असूर्यम पश्या, ये होगी जो सूर्य ना देख सके, आ माने नहीं। हंसना का विशेषण क्या होगा, तो इसका हसोड़ होगा, बहुत हसोड़ है वो व्यक्ति, ऐसे है ना, ऐसे होगा। पर्वत के ऊपर की समतल भूमि को क्या कहते हैं, तो पर्वत के ऊपर की जो पर्वत है उसके ऊपर की समतल भूमि को कहते हैं अधित, आदित्य का, आदित्य का, आदित्य का, ठीक है। उच्चरित शब्द का विशेष क्या है, तो उच्चरित शब्द का जो विशेष है वो है उच्चारण, ठीक है, उच्चारण है। शुद्ध वर्तनी का शब्द है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का शब्द सहस्त्र है और सब गलत है, युवा बनेगा, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ठीक है, तो सहस्त्र जो है वो ठीक है। इसके बाद ये आ गया छियालीस, सरस्वती का पर्यायवाची महाश्वेता होता है सरस्वती का पर्यायवाची। इसमें फिर है, इसमें से तद्भव कौन सा है, सैंतालीसवें क्वेश्चन के बारे में, तो इसमें पलंग जो है वो तद्भव है, ये सब तत्सम है। हिंदी की वीडियो है, चैनल पे आप जाके देखिएगा, आपको डिटेल में अच्छे से समझ में आ जाएंगे, आपके बीस क्वेश्चन बहुत सही हो जाएंगे। अधोलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो अशुद्ध वर्तनी वाला जो शब्द है ये उज्ज्वल है, इसमें दोनों आधा जा बनेंगे, ठीक है, आधे इसमें एक जा पूरा बना है वो गलत बना है। और आपको बता दूं कि हिंदी जो है मैं चैनल पे वीडियो अपलोड करती रहूँगी, दो विलोम शब्द की वीडियो चली गई हैं, अब पर्यायवाची की वीडियो जो है चैनल पर अपलोड करूँगी मैं, वो भी आप देख सकते हैं। फोर्टी नाइन क्वेश्चन है, पहचान शब्द का तत्सम क्या होगा? तो इसका प्रत्यविज्ञान होगा, प्रत्यविज्ञान होगा। अब पचासवां हिंदी के क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे। चित्र चिरन चिरंतन का क्या होगा? तो चिरंतन का जो होगा नश्वर होगा, पचास का बी होगा। ये ये जितने भी विलोम आए सब अभी जो मैंने वीडियो डाली उनमें सब में मिलेंगे आपको। अब आ जाते हैं ये आपके सब्जेक्टिव जो हैं, इनको दोनों लैंग्वेज में दिखा देते हैं क्योंकि बहुत से बच्चे इंग्लिश में पढ़ते हैं, वैसे भी ये बायो से बहुत ज़्यादा रिलेटेड है तो इसलिए बच्चों को इंग्लिश में ही पढ़ना अच्छा लगेगा। थायमीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो थायमीन की कमी से होता है बेरी बेरी रोग। बावन बाय सौ दिन की खांसी कथन किस बीमारी के लिए प्रयोग किया जाता है कि सौ दिन की खांसी, तो ये किया जाता है परट्यूसिस, काली खांसी जो होती है उसके लिए, ठीक है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं तिरपनवा। तिरपनवा क्वेश्चन है, सूची एक से सूची दो को मिलाना है। तो तिरपनवे क्वेश्चन में सूची एक सूची दो को मिलाएंगे तो इसका ये वाला सूची जो है ठीक होगी, आप मिला के देख लीजिएगा ए वाली। अगला है चौवनवा। अगर मैं यहाँ पर पूरा अच्छे से डिटेल में समझाती रहूँगी दोस्तों तो बहुत देर हो जाएगी, इसलिए मैं यहाँ पर आपको ये बता रही हूँ कि क्वेश्चन का लेवल कैसा आता है एग्जाम में। चौवनवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस चरण में बच्चों में अडिपस, अडिपस ये यहाँ पर लिखिए कन्फ्लिक्ट, ऑडिपस कन्फ्लिक्ट्स नामक जो है हो जाता है, तो ये इस चौवनवे का उत्तर है बी, इसमें है फैलिक चरण में जो है ये हो जाता है। बिना किसी बाह्य उत्तेजना के झूठी अनुभूति किस नाम से उसे जानते हैं? तो बिना किसी उसको जानते हैं हम, है, इसे जानते हैं हेल्यूसिनेशन, हेल्यूसिनेशन। अगला यहाँ पे है अगला क्वेश्चन छप्पनवा, यहाँ ये लिखा है पूरा, अपगार स्कोर में निम्नलिखित में से कौन सा पैरामीटर सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो इसमें यहाँ पर ये ब्लड प्रेशर जो है इसको सम्मिलित नहीं किया जाता है, छब्बीस छप्पन का है बी। अब सत्तावन पे आते हैं, सत्तावनवा क्वेश्चन भी यही है कि आप इसमें मैच कर लीजिए, तो इसमें सत्तावन में जो उसका उत्तर है ये है यहाँ पर तीन एक दो चार, तीन एक दो चार, ये यहाँ पर मैच कर लीजिएगा आपको, मतलब अपर्याप्त प्रकाश में खनिक निगमस हो जाता है इस तरह से। अट्ठावनवा क्वेश्चन है, बच्चों की वृद्धि के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर दोनों ही कथन आपको सही देखने को मिलेंगे। वृद्धि और विकास सेफेलोकॉडल दिशा में चलता है और वृद्धि और विकास प्रॉक्सीमोडिक्सल मॉडिक्स्टल दिशा में चलती है, ये भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में गर्भ का चिकित्सीय समाज समापन अवधि नियम एम अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? यहाँ पर पूरा दे रखा है फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन, तो फिफ्टी नाइन्थ का है उन्नीस सौ इकहत्तर में इसको पारित किया था। साठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन दवाओं के द्वारा एक्स्ट्रा पिरामिडल लक्षण इसके दुष्प्रभाव के रूप में उत्पन्न होते हैं? ठीक है, तो ये साठवें क्वेश्चन का उत्तर है बी, एंटी साइकोटिक दवाएं लेने से ये इसकी वजह से होते हैं। साइकोलॉजिकल बात, बीमारी वाली बात हो रही है यहाँ पर। निम्नलिखित में से कौन सा रक्त स्राव रोगी विटामिन है? तो ये तो आप आंख बंद करके ही बिल्कुल कर देंगे, विटामिन के। और फिर है R T P C R, R T P C R की फुल फॉर्म बताइए। तो R T P C R की फुल फॉर्म जो है वो यहाँ पर बी है इसका, reverse transcriptase polymerase chain reaction. ठीक है, यहाँ पर ये है। अगला है सूची एक से सूची दो को मिलाना है यहाँ पर, ये भी जो मिलाना है तिरसठवां क्वेश्चन, तो इसका उत्तर सी है तीन दो एक चार, ये आप मिला के देख लीजिएगा। ठीक है, अगला है चौंसठवां, गर्भाशय के किस भाग को लिविंग लाइगेचर के नाम से जाना जाता है? तो इसको जो है मायोमेट्रियम के बीच का जो स्तर होता है, ऐसे गर्भाशय के जो यहाँ पर बीच का स्तर है, इसको माना जाता है। एक रक्त स्राव विकार जो का, कारक आठ और कारक नौ की कमी के कारण होता है, उसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे नाम से जाना जाता है हीमोफीलिया के नाम से। अगला यहाँ पे है कौन सा हार्मोन यौन व्यवहार में को नियंत्रित करते हैं? तो ये जो है एंड्रोजन और एस्ट्रोजन, एंड्रोजन और एस्ट्रोजन जो है इसको नियंत्रित करते हैं। कुत्ते के काटने पर सबसे पहले क्या इस किसका इलाज करना चाहिए? सा, क्या साबुन और पानी से घाव को धोना चाहिए। सिक्सटी एट्थ क्वेश्चन है यहाँ पर, कौन सा जो कथन है वो आवासीय मानकों के अनुसार जो है वो असत्य है? तो इसमें प्रत्येक कमरे में छः फीट ऊंचाई पर दो दरवाजे होने चाहिए, ये गलत है, यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सही है। वेंट्रिकल, वेंट्रिकल संकुचन यानी कि यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन की बात हो रही है के दौरान प्रत्येक वेंट्रिकल द्वारा पंप किए गए रक्त की मात्रा को किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर जाना जाता है ये स्ट्रोक वॉल्यूम के नाम से इसे जाना जाता है। आग से गंभीर रूप से जले हुए एक मरीज को 24 घंटे के में कितना द्रव देना है, ये सही पार्कलैंड सूत्र क्या है इसका? तो इसका जो है ये है चार मिलीलीटर गुणा ये है कुल जला हुआ क्षेत्र प्रतिशत गुणा मरीज का वजन प्रति किलोग्राम में। इकहत्तरवा है यहाँ पर, सभी जनसंख्या विस्फोट के प्रभाव हैं सिवाय किसके? धर्म के। धर्म के नहीं है जनसंख्या विस्फोट के, फिलहाल हमें तो ऐसे ही लग रहा है। और ये प्रति, और उसके बाद है एना एनाफाइलेक्टिक इस स्तब्धता, एनाफाइलेक्टिक शॉक जो होती है वो के इलाज के लिए कौन सी दवा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है? तो इसके लिए जो है वो एंड्रीलेनिन है, एंड्रीलेनिन। बड़े पैमाने पर इसको थोड़ा छोटा करती हूँ मैं, जिससे कि आपको इंग्लिश में भी दिखता रहे। बड़े पैमाने पर जल को स्वच्छ बनाने की विधि में कौन सा चरण नहीं होता है? तो इसमें जो है, इसमें स्क्रीनिंग नहीं होगा और सब होगा। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय नर्स परिषद के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें विश्व में ठोस स्वास्थ्य नीति बनाने में इसका योगदान नहीं के बराबर है, ये गलत है। फिर यहाँ पर है, जब एक औरत एक ही समय में एक से ज़्यादा पति के साथ संबंध रखती है तो उसे किस नाम से जाना जाता है? तो इसे जो है जाना जाता है पॉली एंट्री के नाम से, पॉली एंट्री। ह्यूमरस, ह्यूमरस के मिड शेफ्ट के टूटने पर, ह्यूमरस के मिड शेफ्ट के टूटने पर निम्नलिखित में से किस तंत्रिका को चोट लगने की संभावना रहती है? कौन सा नर्वस जो नर्व है वो उसको चोट लगती है? तो इसमें जो है वो रेडियल नर्व्स जितनी होती हैं उनको चोट लग जाती है। फिर सतहत्तरवां है, एक कंप्यूटर में त्वरित पुनर्प्राप्ति के लिए संपर्क सूचना को संग्रहित करने के लिए, यानी कि कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन को क्विक रेट्रीवल करने के लिए क्या कौन सी सुविधा वो करने के लिए सुविधाजनक स्थान कौन सा है? तो इसका जो उत्तर है वो है एड्रेस बुक जो होती है वो इम्पोर्टेंट है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पर थोड़ा सा इसको ब्रॉड कर लेती हूँ। 78 निम्नलिखित में से कौन सा विश्व स्वास्थ्य संगठन का प्रमुख अंग नहीं है? तो ये जो शासी बोर्ड है ये इसका प्रमुख अंग नहीं है। D M P A, D M P A एक इंजेक्शन के द्वारा दिए जाने वाले गर्भ निरोधक है। कितने अंतराल के समय में इसे दिया जाता है? तो इसे जो है प्रत्येक तीन माह के अंतराल में दिया जाता है। फिर डिलीटेड ईमेल कहाँ पर स्टोर हो जाती हैं? तो वो ट्रैश में स्टोर हो जाती हैं, आपने अपने मोबाइल में भी देखा होगा। तो इसका बी उत्तर है। फिर है इक्यासीवा क्वेश्चन, अनुभव और अभ्यास के कारण व्यवहार में कोई भी अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है अधिगम, क्या सीख रहा है व्यक्ति। इसके बाद है सामान्यतः स्पाइनल एनेस्थीसिया स्पाइनल कॉर्ड के किस लेवल पर किया जाता है? तो ये जो दिया जाता है वो L three L four, L three L four पर दिया जाता है। आर एच फैक्टर के बेमेल होने से क्या हो सकता है? तिरासीवा क्वेश्चन है। तो इसमें जो है, इसमें हो सकता है एरिथ्रोब्लास्ट ब्लास्टोसिस फिटेलिस, जो जिससे क्या होता है कि जो रक्त का आर एच फैक्टर होता है, ये आर एच फैक्टर बंदरों में देखा गया था, ए बी और ए बी ओ के साथ R H positive R H negative होता है, उसमें अगर नहीं मिलता है तो उसमें जो बच्चे का ब्लड होता है वो सारा जम जाता है और पहले बेबी की जो है ज़्यादातर केस में मृत्यु हो जाती है। ये वाला केस है, आप जब पढ़ेंगे इसमें तो आपको सब समझ में आएगा। अगला है, मुख में दुर्गंध के संदर्भ में निम्नलिखित में से सभी कथन सही हैं सिवाय किसके? सिवाय कार्बन यौगिक पैदा करने वाले जीवाणु नहीं होते हैं इसमें। यदि दुर्गा दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति के पैर के घाव में लगातार खून बह रहा है तो सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए? तो जिस जगह खून बह रहा है साफ करके उसे भी संक्रमित करके पट्टी बांध कर सीधा दबाव बनाते हुए पट्टी बांध देनी चाहिए। ठीक है, इसमें से कौन सा रोग व्यक्तिगत स्वच्छता से संबंधित है?
संबंधित है पूछा जा रहा है, तो हुकवर्म की बीमारी जो है वो व्यक्तिगत स्वतंत्र स्वच्छता से है, पेट में हो जाते हैं हुकवर्म। फिर है सतासीवा क्वेश्चन, यदि निषेचित जो ओवम है, फर्टिलाइज ओवम या डिम्ब कहते हैं इसे, सामान्य गर्भाशय गुहा के बाहर, मतलब इस ये जो है नॉर्मल यूटेराइन कैविटी के बाहर डेवलप हो जाता है, इसमें बहुत सी बहुत प्रॉब्लम भी होती है, तो इसे कहते हैं एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो गई है ये, ठीक है। कौन सा मच्छर ताज़ा पानी के कृत्रिम संग्रह से, अगर उसे आर्टिफिशियली पानी को हमने इकट्ठा कर लिया है तो हो जाता है, तो इसका उत्तर सी है एडीज़ मच्छर। फिर है किस स्वास्थ्य समस्या से प्रकाश चिकित्सा लाभदायक हो सकती है, तो इसमें क्या है नवजात जो पीलिया है एटी नाइन्थ, इसका उत्तर सी होने वाला है। अग इस अगला है इससे रिलेटेड 2017 में एक क्वेश्चन आया, कोई बीमारी पूछी गई है इसी को लेकर, है ना, ये फोटो फोटोथेरेपी को लेकर, वो भी आप वीडियो देखिएगा उसमें दिया है, तो आप समझ लीजिए इन्हीं क्वेश्चनों को घुमा के दे देते हैं। पित्त का निर्माण शरीर के किस अंग में किया जाता है, किया हो किस अंग के द्वारा होता है पित्त का निर्माण शरीर के किस अंग के द्वारा होता है, तो ये लिवर के द्वारा होता है पित्त का निर्माण, ठीक है। पित्ताशय लिवर के पास में लगा रहता है। दोनों ये सुमेलित करने हैं। इक्यानवेवा क्वेश्चन है, तो इक्यानवेवा क्वेश्चन का बी उत्तर होने वाला है दो तीन और एक, दो तीन और एक। अब बयानवेवें क्वेश्चन पे आते हैं कि जन्म के समय कम वजन के शिशु को परिभाषित किया जाता है जब वजन कितना हो, तो इसमें उत्तर इसका होने वाला है कि उसका जब दो हज़ार पाँच सौ ग्राम से कम हो तब। तिरानवेवा क्वेश्चन है, इसमें दिया है निम्नलिखित, यहाँ पूरा ये दे रखा है, ये थोड़ा यहाँ पे कटा हुआ है। ऑक्सीजन की वह मात्रा जो पानी में उपलब्ध कार्बनिक पदार्थों का सूक्ष्म जीवाणु द्वारा अपघटन के लिए आवश्यक है उसे क्या कहते हैं, ये तो आपको पता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड की मांग करें, बीओडी कहते हैं इसे, ठीक है, बीओडी कहते हैं, ये यहाँ पर लिखा है। अगला है तिरानवेवा, मैकवेंस साइन किस बीमारी के द्वारा होता है, चौरानवेवा क्वेश्चन है ये, तो मैं ये जो है ये जो है हाइड्रोसेफलस के द्वारा होता है, सिफेलस के द्वारा होता है। पचानवेवा क्वेश्चन है, नाक के कैनुला द्वारा ऑक्सीजन देने का क्या दर होना चाहिए, नाक के कैनुला के द्वारा जो देते हैं, ठीक है, तो ये जो दर होनी चाहिए पचानवे क्वेश्चन में यह है एक से चार लीटर प्रति मिनट। छियानवेवा क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा जल जनित रोग नहीं है, नहीं पे टिक लगा लेना ध्यान से, तो ये जो है खसरा जल जनित रोग नहीं है, ठीक है, और सब ये जल जनित रोग हैं। फिर प्रसवोत्तर यानी कि पोस्ट पेट्रम पीरियड के द्वारा प्रसव कितने सप्ताह बाद तक होता रहता है, प्रसव के बाद की बात हो रही है, तो ये जो है छः सप्ताह तक होता रहता है। इसका उत्तर सत्तानवे का जो है यहाँ पर सी होने वाला है। अट्ठानवे है यूनिसेफ का वैश्विक मुख्यालय कहाँ पर है, अट्ठानवेवा क्वेश्चन, तो इसका है न्यूयॉर्क, ठीक है, कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में है यूनिसेफ का।
अब यहाँ पर है, इसके बाद ये है निन्यानवे क्वेश्चन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। यूनिसेफ, यूनिसेफ का न्यूयॉर्क में है, जेनेवा का, जेनेवा में किसका ये बताइएगा, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है, इसको क्लियर कर लीजिएगा। निन्यानवे में है क्लोरोफ्लोरोकार्बन में सब का सबसे ज़्यादा उपयोग कहाँ पर होता है? तो इसका सबसे ज़्यादा उपयोग होता है शीतक के रूप में, कूलेंट। क्लोरोफ्लोरोकार्बन आपको पता है फ्रिज और एसी वगैरह में रहता है। अच्छे अभिलेखन और प्रतिवेदन का क्या लक, वो है तो लक्षण, तो ये इसमें सब होते हैं, शुद्धता, संपूर्णता और संक्षिप्तता, कम बात में कम शब्दों में ज़्यादा कुछ। प्रसवोत्तर रक्तस्राव का मुख्य कारण कौन सा है? प्रसव हो जाने के बाद रक्तस्राव होता है, हेमरेज होता है, उसका क्या कारण है? तो उसका होता है एटोनिक गर्भाशय, ठीक है, एटोनिक गर्भाशय होता है, यूटेरस वो है। निम्नलिखित में से कौन सा रसायन एंटीसेप्टिक और कीटाणुनाशक के रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता है? तो इसमें जो है कौन सा रसायन प्रयोग नहीं किया जा सकता? बेंजीन हेक्साक्लोराइड को हम नहीं यूज़ कर सकते। अगला क्वेश्चन है, माँ के स्तन के बाद में निकलने वाला दूध जो है, माँ के स्तन से बाद में निकलने वाला दूध ज़्यादा पाया जाता है, तो ये जो है ये वसा और इसमें विटामिन ए और ई ज़्यादा, फैट और ए ई ज़्यादा पाई जाती है। दुर्घटनाग्रस्त एक बेहोश व्यक्ति में सबसे पहले क्या देखना चाहिए? तो यहाँ पर श्वास नली उसकी साफ़ है नहीं है, ये चीज़ उसका मतलब एयरवेज सही है नहीं है, ये चीज़ देखना चाहिए। फिर इसके बाद है निम्नलिखित एक सौ पाँचवा, निम्नलिखित में से कौन सा जगह है बाल अपराधियों से संबंधित नहीं है? तो इसमें जो है वो है शेल्टर होम जो है वो बाल अपराधियों से संबंधित नहीं है, ठीक है। इसके बाद सुधारात्मक विद्यालय सब होते ही हैं। फिर सूची एक से सूची दो को मिलाना है, एक सौ छःवा क्वेश्चन है, तो एक सौ छःवा क्वेश्चन का यहाँ पर दो एक चार तीन है, इसको आप मिला लीजिएगा। इसको एक बार मैं फिर से दिखा दे रही हूँ, दो एक चार तीन। अगला क्वेश्चन है, एक कटे हुए तालू के बच्चे के स्तनपान कराने के लिए कौन सी स्थिति सबसे ज़्यादा अच्छी रहती है? तो इसमें जो होगा वो होगा अपराइट, अपराइट ऊपर की तरफ उसको कर, करते लिटा पिलाना चाहिए। आलीगुरिया का मतलब क्या है? आलीगुरिया का मतलब पूछ रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर 24 घंटे में 400 मिलीलीटर से कम मूत्र होना ये आलीगुरिया है, ओलीगुरिया जिसे कहते हैं। मल में, मल से प्रदूषित जल का सबसे महत्वपूर्ण सूचक कौन सा है? तो इसमें ई कोलाई सबसे महत्वपूर्ण है। वैसे ये चारों महत्वपूर्ण है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण सबसे पूछा है तो ई कोलाई है। एक सौ दसवां है, उन्माद रोग में प्रथम, उन्माद प्रथम पंक्ति का उपचार कौन सा होता है? उन्माद रोग जो होता है तो इसमें जो 110 का है इसमें सी है लिथियम, सबसे ज़्यादा सबसे पहले किसका? लिथियम। किस तरह का पेल्विस सबसे ज़्यादा पाया जाता है और प्रसव के लिए आदर्श भी होता है पेल्विस जो होता है, तो इसमें जो उत्तर है इसका है गाइनेकॉइड टाइप का मिलेगा, तो ये सबसे ज़्यादा सही होगा। अब आते हैं एक सौ बारहवें क्वेश्चन पे दोस्तों।
वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है और बिल्कुल आपको अच्छे से समझ में आएगा किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। एक सौ बारहवां क्वेश्चन यहाँ पर है कि स्वास्थ्य निगरानी के क्षेत्र में ई एच आर का क्या मतलब है? तो ई एच आर का मतलब है यहाँ पर पूरा लिखा है यहाँ पर electronic health record, electronic health record इसका मतलब है एक सौ बारह का बी। एक सौ तेरह क्वेश्चन है, मरते हुए व्यक्ति के पांच चरण सही क्रम से लिखिए। तो इसमें एक सौ तेरह का डी होने वाला है, इनकार, क्रोध, सौदा, अवसाद और स्वीकार, ये सब। फिर इसके बाद भारत में संस्तुत अधिक अधिकतम शोर का स्तर आपको पता ही होगा, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो होगा 85 डेसिबल होता है इसका, जो हमारी सरकार के द्वारा मानक है, मतलब सरकार के विश्व के द्वारा। पहली बार गर्भवती हुई महिला प्रसव का प्रथम चरण लगभग कितनी अवधि का होता है? तो इसका जो है बारह घंटे का लगभग होता है। टूटे हुए हड्डी को जुड़ने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कदम कौन सा होता है? तो इसके लिए होता है निश्चलीकरण करना, यानी कि इमोबिलाइजेशन करना, उसको बिल्कुल हिलाना नहीं, ये है। गैस्ट्रो गैस्ट्राइटिस पैदा करने वाला मुख्य जीवाणु कौन सा है? तो इसके लिए जो होता है वो हेलिकोबैक्टर पाइलोइड पाइलोराई है, ठीक है। एक स्वस्थ और सामान्य वयस्क व्यक्ति कम से कम प्रत्येक दिन में कितने घंटे उसे सोना चाहिए? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सात घंटे कम से कम सोना चाहिए, लेकिन आजकल मोबाइल के ज़माने में सोते ही नहीं है लोग। ड्रॉपलेट संक्रमण को रोकने के लिए कौन सा व्यक्तिगत सुरक्षात्मक उपकरण सबसे ज़्यादा सहायक है? तो इसमें बी है मास्क, ठीक है। मास्क अपने व्यक्तिगत, अगर ड्रॉपलेट संक्रमण हो रहा है, कहीं से आपको ऐसा लग रहा है कि बूंदे जैसी हमारे लिए आएंगी, छींके वगैरह, उससे हो जाएंगे, तो मास्क लगाइए हर समय। प्रबंधन के निम्न सभी कार्य किए जाते हैं सिवाय एक के, तो वो जो है सी है इसका उत्तर क्या है, डिक, डिक्टेटिंग नहीं किया जाता है, ठीक है। किस दवा के सेवन से पेशाब का रंग पीला होता है, रंग लाल, लाल और नारंगी होता है, तो इसमें क्या होगा इसका उत्तर एक सौ इक्कीसवें का, एक सौ इक्कीसवें का होगा इसमें रिफैम, क्या है, रिफैम्पिसिन, ठीक है, रिफैम्पिसिन होगा इसमें, ठीक है। इसके आर से आर से रिफैम्पिसिन, आर से रेड, ऐसे याद कर लेते हैं बच्चे। निम्नलिखित में से किस स्थिति में गर्भनाल प्लेसेंटा के मार्जिन से जुड़ा रहता है बिल्कुल, तो इसका है ए, क्या है वेट, इसका है वेटलडोर प्लेसेंटा। अगला है यहाँ पर दिया है पूरा आ, क्या है प्रोस्टाग्लैंडिन का मुख्य कारण क्या है, एक सौ तेईसवां क्वेश्चन है, तो इसका गर्भाशय के संकुचन को, कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ाना है यूटेरस के। कंप्यूटर के जिप फाइल में क्या होता है, एक सौ चौबीसवां क्वेश्चन है, तो विशाल डाटा को कम जगह में दबा कर रखता है, बहुत सारे डाटा को कंप्रेस करके रखता है। एक सौ पच्चीसवां क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है।
भारत में मृत्यु के बाद कितने दिनों के अंदर रजिस्ट्रेशन कराना बहुत ज़रूरी होता है? तो 21 दिन के अंदर रजिस्ट्रेशन कराना बहुत ज़रूरी होता है। एक सौ छब्बीसवां है, विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका उत्तर होगा सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं। वयस्क व्यक्ति में हेपे हेपेटाइटिस बी का टीकाकरण का कम क्या शेड्यूल होता है? तो इसमें 127 का है कि एक ज़ीरो एक छः माह के बीच में। अगला है, इनमें जो है कथन दिए हुए हैं दोनों। परावैग्निक किरणों को जल शोधक के रूप में उपयोग हतोत्साहित किया जाता है, इसका अवशिष्ट प्रभाव नहीं, प्रभाव नहीं रहता है। तो 128 का डी होने वाला है, ए और आर दोनों सही है, इनका जो है कारण भी बता रहा है। उदर के निम्न अंगों में से किसमें पेयर्स पैसेज, ठीक है, पैचेज होगा, पेयर्स पैचेज पाए जाते हैं। तो एक सौ उनतीस का है इसमें सी, छोटी आंत में पेयर्स पैचेस पाए जाते हैं। एक सौ तीसवा क्वेश्चन है, कंप्यूटर में की लॉकर, की लॉगर, की लॉगर होता है, की लॉगर जो है उसका क्या तात्पर्य होता है? तो इसका की लॉगर का तात्पर्य जो होता है वो एक मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर जो वास्तविक समय के साथ कंप्यूटर में होने वाली गतिविधियों को की स्ट्रोक सहित रिकॉर्ड करता रहता है। अगला है, एल्जाइमर रोग का मुख्य लक्षण क्या है? एक सौ इकतीसवां क्वेश्चन है। तो ये हाल की जो स्थिति होती है, रिसेंटली मेमोरी आपकी, उसको लॉस कर देता है अल्जाइमर, ठीक है, तभी बूढ़े लोगों को ज़्यादा अल्जाइमर होने की संभावना रहती है। एक सामान्य गर्भावस्था में कुल कितने आयरन की आवश्यकता होती है? तो इसमें जो है एक हज़ार मिलीग्राम आयरन की आवश्यकता होती है। फोबिया किस अतिरंजित, ये किसका अतिरंजित या अनावश्यक रूप है फोबिया जो है? तो वो है चिंता का। फोबिया चिंता ही के, चिंता से ही फोबिया हो जाता है। एक स्वस्थ वयस्क व्यक्ति के खून में सफ़ेद रक्त कोशिकाओं की संख्या कितनी होती है? एक सौ चौंतीसवां क्वेश्चन है। तो इसमें चार हज़ार से ग्यारह हज़ार, एक हज़ार, ग्यारह हज़ार प्रति क्यूबिक मिलीमीटर खून में होती है। अपुष्टिकरण व अखाद्य पदार्थ खाने में लगातार के लगातार इच्छा को क्या कहते हैं? तो इसके लिए क्या है, नॉन न्यूट्रिटिव फूड है, नॉन एडिबल फूड आप खाए जा रहे हैं, क्रेजीनेस बढ़ रही है, तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं पाइका। क्या कहते हैं? पाइका। पॉक्सो जानते ही होंगे आप, सेक्स से रिलेटेड जो आ, केस ऐसे हो जाते हैं, जो क्या कहते हैं नाबालिग बच्चों बच्चियों के साथ, तो उस पॉक्सो एक्ट लग जाता है। तो वो ये एक सौ छत्तीसवां है, इसका उत्तर है ये 2012 में आया था, पारित हुआ था। सामान्यतः आँख की पुतली चौड़ी करने के लिए किस दवा का प्रयोग किया जाता है? तो एक सौ सैंतीसवें का है, इसमें क्या किया जाता है ट्रॉपिकामाइड, ट्रॉपिकामाइड का। ऐसी एक ऐसी स्थिति जिसमें पुरुष के अंग आगे की चमड़ी इतनी सक्रिय हो जाती है।
इसको लिंग के गिलास के पीछे नहीं खींचा जा सकता। तो इसको एक सौ अड़तीसवां क्वेश्चन है, तो इसका उत्तर है फाइमोसिस। इसे क्या कहते हैं? फाइमोसिस, बी है। डिप्थीरिया, रोहिणी या गला घोटू के संबंध में कौन सा कथन इसमें असत्य पूछ रहे हैं? तो इसमें डिप्थीरिया मुख्य रूप से निचले श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है, ये यहाँ पर गलत दिया है, सी वाला। 140 है कि नीचे दिए गए टीकों में से कौन सा टीका गर्मी के प्रति सबसे ज़्यादा संवेदनशील है? तो ये पोलियो का टीका सबसे ज़्यादा संवेदनशील है, बी। नाखून काटने के संबंध के में नीचे दिए गए सभी कथन सही हैं, लेकिन एक गलत है इसमें, तो इसमें नाखून को कम से कम प्रत्येक पंद्रह दिन में काटना चाहिए, ये गलत है, ठीक है। फिर इसके बाद यह है कि निम्नलिखित में से अगर मान लीजिए हमारा नाखून बड़ा ही नहीं तो हमें ज़रूरी थोड़ी है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग लिम्फेटिक तंत्र का भाग नहीं है, ठीक है। लिम्फेटिक सिस्टम का पूछा जा रहा है, जो लिम्फ नोड्स वगैरह होती हैं। एक सौ बयालीसवां क्वेश्चन, तो इसमें अग्नाशय पैनक्रियाज थोड़ी है इसका भाग, जबकि टॉन्सिल, थाइमस और स्प्लीन सब है। सभी, सभी शहरी समाज के लक्षण हैं, लेकिन एक नहीं है शहरी समाज का लक्षण, तो कृषि उन्मुख होना ये नहीं है, ठीक है, जबकि और सब शहर में रहने वाले लोगों के लिए हैं। किस बीमारी में मरीज की टट्टी चावल के पानी की तरह, मांड की तरह हो जाती है, मतलब जो उनकी फीसेस, जो स्टूल होता है मरीज का, वो ऐसा हो जाता है चावल के पानी के जैसा, राइस वाटर जैसा, तो वो जो हो जाता है 144 का है, ये हो जाता है हैजा के अंतर्गत। 145 है कि शरीर के दुर्गंध को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसमें प्रत्येक दिन स्नान करना, ये जो है कथन जो है सही नहीं है। शरीर की दुर्गंध में ऐसा ये, ये कथन जो है वो गलत है, ठीक है। बी वाला, बी 145 का बी नहीं होगा, ये नहीं, बी ये गलत यहाँ पर है, डी होगा इसका। माहवारी के समय स्नान से बचना ये गलत है, ठीक है। स्नान हमेशा रेगुलर करना चाहिए, और जबकि ये तो बिल्कुल सही है, ठीक है, ये गलत है यहाँ पर डी वाला। 146 का ऑफ्थेल्मिया नियोने, नियोनेटोरम का सबसे मुख्य कारण कौन सा है, तो इसमें जो है इसका है क्लोमाइडिया ट्रैकोमेटिस, ये इसका कारण है। फिर है डाई, डाईयूरेटिक दवाएं, जो डाईयूरेटिक दवाएं सामान्यतः किस समय दिया जाना चाहिए, तो ये जो है सुबह के समय दी जाती हैं, ठीक है। इसके बाद एक सौ अड़तालीसवां कथन कारक वाला आ गया कि विकासशील देशों में अपरिपक्व शिशु की देखभाल के एम सी एक महत्वपूर्ण विधि है। ये विधि अपरिपक्व शिशु के शारीरिक तापमान को नियंत्रित करने, शारीरिक वृद्धि में और संक्रमण की दर को कम करने में सहायक है। तो 148 का दिया है, तो इसमें ए और आर दोनों सही है, दोनों स्पष्टीकरण भी एक दूसरे का आर दे रहा है ए का। बंद जगह में बहुत ज़्यादा डर लगने को किस नाम से जाना जाता है? बंद जगह में बच्चा डर, कोई भी व्यक्ति बच्चा बड़ा डर जाए तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे क्लस्ट्रोफोबिया कहते हैं, क्लॉस्ट्रोफोबिया कहते हैं, सी है।
फिर 150 है, गैस गैंग्रीन का मुख्य कारक कौन सा है? तो गैस गैंग्रीन का क्या है? क्लास्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस है इसका। किस प्रकार की गर्भपात में गर्भाशय का मुख बंद रहता है? गर्भाशय से कोई भी ऊतक बाहर नहीं निकल निकलता है। एक सौ इक्यावन बा है तो इसका है संभावित या तर्जित गर्भपात या थ्रेटेंड जो एबॉर्शन होता है जिस वो, ठीक है। आक्रमण रक्षात्मक तंत्र में द्वंद्वात्मक घटनाओं या स्थिति को चेतन स्मृति से बाहर निकालता है, ठीक है। इसे किस नाम से जाना जाता है? एक सौ बावन बा है तो इसे दमन के नाम से जाना जाता है, रिप्रेस रिप्रेस कर देता है उसको, ठीक है, यानी घटना और स्थिति को चेतन स्मृति से बाहर निकालता है। किस रक्त समूह का व्यक्ति यूनिवर्सल डोनर है? ओ है, ऑब्वियसली ओ है, ये तो आपको पता ही होगा। भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी निकली थी? तो मिसाइल आइसोसाइनाइड निकली थी। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अब भी आता है, इतना पुराना क्वेश्चन, ठीक है। एक सौ चौवन, क्योंकि ये वास्तव में बहुत बड़ी ट्रेजिडी थी। एक सौ पचपन है, ये लिखा है पाँच वर्ष के से छोटे बच्चे में मांसपेशी में सुई लगाने के लिए सबसे ऊपर उपयुक्त जगह कौन सी होती है? तो जांघ के बाहरी भाग जो है ऊपर की, तभी तो आजकल सब जांघ पे लगते हैं टीके, पहले हाथों में लगते थे लेकिन अब जांघ का बाहरी भाग, ठीक है। एक्लेम्पसिया के प्रबंधन के लिए सबसे सटीक दवा कौन सी है? एक्लेम्पसिया जो बीमारी है उसके लिए, तो इसके लिए जो है वो या मैग्नीशियम सल्फेट सबसे सटीक दवा है। एक सौ सत्तावन है, भारत भारत विश्व स्वास्थ्य संगठन के किस क्षेत्रीय संगठन के अंतर्गत आता है? तो ये दक्षिण पूर्वी एशिया के अंतर्गत ही आता होगा, दक्षिण पूर्व, हाँ बिल्कुल सही बात है, एक सौ सत्तावन का डी। एक सौ अट्ठावन ऑपरेशन कक्ष के फर्श में अगर बिखरे हुए खून को पोंछने के लिए किस घोल का इस्तेमाल किया जाता है? तो इसमें सोडियम हाइपोक्लोराइड का जो है एक सौ अट्ठावन का भी उसका इस्तेमाल करते हैं। एक सौ उनसठ है, एक सौ उनसठ में बच्चे के जन्म के बाद गर्भनाल में, गर्भनाल की नाभि शिरा यानी कि the structure is form by the obliteration of umbilical vein after birth of a child, नाभि शिरा के बंद होने के बाद क्या बनता है? तो इसमें जो है जो है लिगामेंट्स वेनोसम बन जाते हैं, ठीक है, लिगामेंटम। लाल रक्त कणिकाओं का जी औसत जीवन काल कितना होता है आपको सभी को पता होगा, एक सौ बीस दिन होता है, एक सौ साठ का सी है। एक सौ इकसठ, बस दस क्वेश्चन रह गए हैं दोस्तों। प्रथम दो निचले कृंतक दांत सामान्यतः किस समय पर निकल आते हैं बच्चे के? तो ये जो है छः से आठ माह के बीच निकल आते हैं। गर्भावस्था के गर्भ स्पंदन शीघ्रतिशीघ्र कब महसूस होता है? मतलब जो एकदम प्रेगनेंसी के दौरान जो फीलिंग होती है गर्भ स्पंदन, वो कब महसूस होता है? तो ये जो है यहाँ पर ये इसका होगा सोलहवें सप्ताह से यहाँ पर महसूस होने लगता है। यानी कि सोलहवें सप्ताह का मतलब क्या हुआ, चार आठ चार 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 महीने के बाद आपको पेट में महसूस होने लगेगा कि बेबी है आपके।
अंदर। एक सौ तिरसठ, एक सौ तिरसठ का क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि किसी व्यक्ति में एड्स का सूच हो सकता है, तो ये सी डी फोर कोशिकाओं की संख्या दो सौ प्रति क्यूबिक मिलीमीटर कम होने लगती है, तो पता चलता है कि एड्स की बात है। मनुष्य के भौतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक इतिहास को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको समाजशास्त्र के नाम से, सोशियोलॉजी, सोशल कितना है व्यक्ति इससे। एक सौ पैंसठवा है, माँ के स्तन में दूध बनने के लिए कौन सा हार्मोन जो है वो आवश्यक है? दूध बनने की बात हो रही है, दूध निकलने की यहाँ पर बात नहीं हो रही है, तो ये है प्रोलैक्टिन, ठीक है। ऑक्सीटोसिन मत लगाइएगा, ये दूध बनाता, ये दूध जो है वो निकालता है, लेकिन दूध बनाता प्रोलैक्टिन है। एक सौ छियासठ है, प्रसव के समय पूर्ण सर्वाइकल फैलाव जो है उसको क्या कहते हैं? तो जो है तो यहाँ पर एक सौ छियासठ का जो उत्तर होगा वो होगा सी दस सेंटीमीटर, ठीक है। व्हाट डू यू मीन, इसको क्या कहते हैं? जो पूर्ण सर्वाई सर्वाइकल फैलाव है इसको क्या कहते हैं? अगला सूची, फिर इसमें सूची आ गया पूरा, प्रेरणा क्या है, निराशा, टकराव, तनाव, इससे रिलेटेड आ गया, तो इसका उत्तर बता दे रही हूँ मैं। चार तीन दो एक होगा इसका उत्तर, चार तीन दो एक, यानी कि प्रेरणा जो है कुछ विशेष लक्षण की पूर्ति हो जाती मिलती है आपको, तो आप ऊर्जावान फील करते हैं इस तरह से, ठीक है। अगला है 168 का, हेपेटाइटिस बी का टीका किस तरह से लगाया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये मांसपेशी में लगता है हेपेटाइटिस बी का टीका। एसिड फास्ट बेसिलाई को देखने के लिए किस अभिरंजन यानी कि किस आप स्टेन का यूज़ करते हैं, ठीक है, इस बेसिलाई को देखने के लिए कौन सा स्टेन यूज़ होता है, तो यहाँ पर जो स्टेन होता है वो जील नीलसन स्टेनिंग यूज़ होती है। ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव आपने सब पढ़े होंगे। फिर इसके बाद है 170, आज का आखिरी क्वेश्चन, दो से बारह माह के बच्चों में कौन सा श्वास दर पर निमोनिया का सूचक हो जाता है? तो 50 प्रति मिनट से ज़्यादा जो है वो दर हो जाती है, तो यह निमोनिया का सूचक हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको पूरा 170 क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं। वैसे मैंने बहुत से जो है खुद भी जो है ऑब्जर्व किया है ये चीज़ कि पूरा जो पेपर है बहुत ही कम लोग सॉल्व करवाते हैं। कुछ लोग हिंदी और सामान्य ज्ञान का पोर्शन, कुछ केवल इसका जो आपका नर्सिंग का है वो पोर्शन, लेकिन यहाँ पर मैंने पूरे क्वेश्चन इसलिए सॉल्व कराए हैं जिससे कि 2023 में जो एग्ज़ाम होगा उसमें किस लेवल के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे वो आपको यहाँ डेफिनेटली समझ में आएगा कि आपके सिलेबस का कितना डीप में जाकर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये यहाँ पर मेरा मोटिव है, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो दोस्तों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस तरह की वीडियो लेकर मैं हमेशा आती रहूँगी और STAFF NURSE का जब तक पेपर नहीं हो जाएगा तब तक मैं चैनल पर हिंदी, जीएस और उसके साथ साथ अगर मुझे समय मिलता है तो आपका मैं नर्सिंग का भी सिलेबस कराने की कोशिश करूँगी। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद पूरी वीडियो देखने के लिए और सब्सक्राइब करके ही जाइएगा।